तो हेलो गाइस, Senpai back. तो आज हम बात करेंगे OSHI NO KO के Episode 9 B-Komachi के बारे में। तो let's begin. तो लास्ट टर्म पता चलता है कि मैम चो भी एक आइडल बनना चाहती थी, तो एक्वा उसे मियाओ के पास ले जाता है ताकि वो भी B-Komachi ज्वाइन कर सके। और मैम जो ऑनलाइन बहुत ज़्यादा फेमस थी और एज एन कंटेंट क्रिएटर वो अपनी एजेंसी के अंडर साइन नहीं थी बल्कि उनके पार्टनर थी, तो फ्रीली और जॉब भी ले सकती हैं। तो उस टॉपिक प्रोडक्शन उसकी आइडल साइज कमीशन करेगा तो कोई भी दिक्कत नहीं होगी और सब कुछ बिल्कुल ठीक था। बट साथ ही इसमें एक दिक्कत भी थी, एज मैम जो अपनी एज के बारे में गलत बता रही थी, जिसे मियाको पहचान ली थी। एज उसे फूल बनाना बिल्कुल ही पॉसिबल नहीं था, लेकिन इंडस्ट्री में अपनी एज को कम बताना एक नॉर्मल बात थी, तो मियाको भी इससे कोई दिक्कत नहीं थी। और मैम चो से उसकी रियल एज पूछती है, बट जब वो बताती है कि वो 25 साल की थी तो मियाको और एक्वा दोनों ही बहुत ज़्यादा शौक हो जाते हैं। लेकिन मैम चौ की अपनी रीजंस थी, एज वो हमेशा से एक आइडल बनना चाहती थी, पर उसकी माँ एक सिंगल मदर थी और साथ में उसके दो छोटे भाई भी थे। बट फिर भी उसकी माँ उसे फुल सपोर्ट कर रही थी ताकि अपने ड्रीम को फॉलो कर सके। और वो भी डिफरेंट एजेंसी जा रही थी ऑडिशन देने के लिए। लेकिन एक दिन ओवरवर्क की वजह से उसकी माँ हॉस्पिटलाइज हो जाती है और उन्हें बहुत सा पैसा चाहिए था, तो मैम जो अपने स्कूल से टेम्परेरी विड्रॉ ले लेती है और बहुत से पार्ट टाइम जॉब करती है, जिनकी वजह से वो अपने भाइयों को कॉलेज भेज पाई थी और उसकी माँ की तबीयत भी बेहतर हो जाती है। बट तब तक मैम चौ 23 साल की हो गई थी और जितनी भी एजेंसीज थी वो 20 साल की लड़कियों को ऑडिशन में एक्सेप्ट नहीं करती, तो ऐसी उम्र में नहीं थी जब अपने ड्रीम को फॉलो कर सके और उसके सभी रास्ते बंद हो गई थी, तो अपना सारा पैशन स्ट्रीमिंग में लगा दी थी, जहाँ पे वो एक हाई स्कूल गर्ल का पार्ट प्ले कर रही थी और ये चीज़ बहुत ज़्यादा फेमस हो जाती है, तो उसके पास कोई चांस नहीं था वहाँ से पीछे मुड़ने का। और वहीं पे रूबी और काना ये सब बातें सुन रही थी और उन दोनों को मैम जो की एज से दिक्कत नहीं थी और वो उसे भी कोमाची मैम एक्सेप्ट कर दी थी और मियाको भी इस चीज़ के लिए मान जाती है। और तभी हम देखते काना अब भी एक्वा पे गुस्सा थी, एज उसने अकाने को किस की थी और वो दोनों एक कपल बन गई थी। और वो उसे बताती है कि बिना बताए भी अपने ग्रुप की देखभाल कर सकती है और मैमचो बी कोमाची की एक ऑफिशियल मेंबर बन जाती है। और फाइनली बी कोमाची ग्रुप कंप्लीट हो जाता है। और इसके बाद स्कूल में मिनामी रूबी से पूछती है कि अकाने एक्वा गर्लफ्रेंड बन गई थी तो कैसा फील कर रही थी, पर रूबी के मिक्स्ड फीलिंग थी और साथ में वो ऑकवर्ड भी फील कर रही थी, एज उसे लग रहा था कि जो एक्वा की अकाने के लिए फीलिंग थी वो पॉसिबली आई की वजह से थी। और तभी वहाँ पे शियानोई भी आ जाती है और वो भी लव now के बारे में बात कर रही थी कि कैसे वहाँ पे बहुत से हॉट गाइस और ब्यूटीफुल गर्ल्स थी जिन्हें देख के उसकी आंखों शांति मिल गई थी और बहुत ही वियर्ड जोक मार रही थी, जिससे क्लियर हो जाता है कि उसकी पर्सनैलिटी रियल लाइफ में बहुत ही अलग थी। और साथ ही शियानोई बताती है कि इस शो की वजह से स्कूल्स की गर्ल्स के बीच में एक्वा बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो गया था और लव now ने ना सिर्फ एक्वा की फ्यूचर को इम्पैक्ट किया था बट साथ ही मैमचो की वजह से इसका इफेक्ट बी कोमाची पे पड़ा था, एज उनके 10,000 सब्सक्राइबर हो जाते हैं। और अब मैमचो सोच रही थी कि उन्हें एक म्यूज़िक वीडियो निकालनी चाहिए और इसके लिए मियाको आर्टिस्ट को ढूंढ रही थी, बट तभी मैमचो को आइडिया आता है कि जो ओरिजिनल बी कोमाची थी उसकी सॉन्ग यूज़ कर सकते हैं, एज वो दोनों एक ही एजेंसी से थी तो इस चीज़ में उन्हें कोई भी दिक्कत नहीं होगी। और इसके बाद तीनों डांस कोरियोग्राफी को याद या फिर प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर देते हैं, लेकिन काना बहुत ही जल्दी थक जाती है एज वो रूबी और मैमचो की मोटिवेशन को मैच नहीं कर पा रही थी। और अब वो ये भी सोच रही थी कि उसने आइडल बनने के लिए एग्री क्यों किया। और तभी एक्वा उसके पास आता है और उसे पानी ऑफर करता है, लेकिन काना इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करती एज वो एक्वा पे अब भी गुस्सा थी। बट वहीं एक्वा समझ नहीं आ रहा था कि काना उसके प्रति ऐसा बर्ताव क्यों कर रही थी और वो उसे कहता है कि वो ऐसा ही करती रहेगी तो उसकी फीलिंग को वो हर्ट कर देगी। और इसके काना उससे बात करना चाहती थी बट तब तक एक्वा वहाँ से चले गया था और अब काना अपने ऊपर ही गुस्सा हो रही थी। और इसके बाद एक्वा फाइनली कुबुरागी से मिलता है जो उसे एडवाइस करता है कि अगर वो आई का फ़ैन था तो उसे आई के बारे में ज़्यादा नहीं जानना चाहिए, एज उसके एल्यूजन्स थी आई के प्रति उसके रियल सेल्फ को जानने के बाद में शैटर हो जाएगी। एज जो एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री थी वहाँ पे सभी बहुत ज़्यादा झूठ बोलती थी और ब्लफ करती थी, लेकिन सच्चाई बिल्कुल अलग थी। लेकिन फिर भी एक्वा आई के बारे में जानना चाहता और इस पे कुबुरागी बताता कि शुरुआत में आई एक कंट्री पंपकिन थी जो प्रोफेशनलिज्म को लैक करती थी और वो दूसरों से फ्रेंडली होने का ट्राई भी नहीं करती थी और सब अपने पहनावे की भी कोई परवाह नहीं थी। तो उस समय आई एक चाइल्ड की तरह ही थी और उसकी हेल्प करने के लिए कुबुरागी उससे एक वर्कशॉप में इंट्रोड्यूस करा था जो थिएटर कंपनी होस्ट कर रही थी और थिएटर कंपनी ला लाई थी जहाँ पे अब अकाने काम करती है। और भले ही उस समय वो इतनी फेमस नहीं थी लेकिन स्टिल उसकी वजह से आई एंटरटेनमेंट के वर्ल्ड के प्यार में पड़ गई थी और वहाँ जाने के बाद से आई चेंज हो गई थी एज वो अपने अपीयरेंस पे ध्यान देना स्टार्ट कर दी थी और उसे पता नहीं था कि एग्जैक्टली कौन सा आदमी इन्वॉल्व था। बट वहाँ जाने के बाद से आई ग्रोन अप हो गई थी और एक को बताता कि उसे लाल लीडर से मिलवाती का और उसे अपने सारे जवाब वहीं पे मिल सकते हैं। और कुबुरागी उसकी इतनी मदद कर रहा था एज उसने एक्वा पोटेंशियल को सेंस किया था तो उससे कनेक्शन बना रहा था ताकि जब एक्वा एक इन डिमांड एक्टर या अपनी पीक पे हो तो उसे और लोग के मुकाबले ईजिली कास्ट कर सके। और ना सिर्फ एक्वा, कुबुरागी मैमचो और काना में भी पोटेंशियल देख रहा था और इसी वजह से वो उनमें इन्वेस्ट करता है और अपने कनेक्शन से जो नया बी कोमाची था उसे जापान आइडल फेस्टिवल में एक पार्ट दिला देता है और जापान फेस्टिवल अगले ही मंथ था। बट फिर भी रूबी और मैमचो इसमें पार्ट लेना चाहती थी एज उनके पास एक चांस था बी कोमाची को इतने बड़े स्टेज में रिबॉर्न करने का और ये चांस बहुत ही कम लोगों को मिलता था तो उसे वेस्ट नहीं करना चाहते और फाइनली इस चीज़ के लिए वो सब मान जाते हैं। बट उन्हें डिसाइड करना था कि बी कोमाची का सेंटर कौन होगा एज ए पोजीशन सबसे इम्पोर्टेंट थी और बस उस मेंबर को मिलती थी जो सबसे टैलेंटेड हो। लेकिन काना के अनुसार चाहे जो भी सेंटर बन जाए इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। पर वहीं पे रूबी और मैमचो दोनों ही सेंटर बनने के लिए मरे जा रही थी। तो रूबी डांस में अच्छी थी और मैमचो के पास एक्सपीरियंस था तो दोनों कॉमन ग्राउंड पे आते हैं और अब वो तीनों सिंगिंग एबिलिटी के अनुसार ही सेंटर डिसाइड करने वाली थी और इसके लिए वो कराओके जाने वाली थी वहाँ पे जिसका भी स्कोर हाई होगा वो सेंटर बन जाएगा। बट काना इस सब में पार्ट लेने से मना कर देती है एज उसके अकॉर्डिंग उसकी सिंगिंग एबिलिटी थी वो बहुत ही लॉजी थी और इवन अगर वो सेंटर बन जाती तो ग्रुप कभी भी पॉपुलर नहीं होगा।
एज जो उसी चाइल्ड एक्टर की दोनों की फेम थी उसकी वजह से वो अभी तक इंडस्ट्री में सर्वाइव कर पाई थी और भले उसकी वजह से बहुत से प्रोजेक्ट लॉसेज में थी, लेकिन स्टिल उसने परफॉर्मेंस फीस ली थी सर्वाइव करने के लिए। तो बेसिकली काना के कोई भी डिपेंडेबल फैंस नहीं थे, जबकि मैमचो बहुत ज़्यादा फेमस थी और रूबी बहुत ज़्यादा क्यूट थी। तो काना उन्हें कहती है उन दो के बीच में ही सेंटर डिसाइड करने को। और ये सब सुन के रूबी और मैमचो काना को चिरप करने का ट्राई करते हैं। और वहीं पे रूबी सोच रही थी कि काना और मैमचो ने एक्वा कहने पे ज्वाइन किया था तो क्या एक्वा को उस तरह की लड़कियां पसंद थी। और इसके बाद कराओके में मैमचो और रूबी कम्पीट कर रही थी, बट उन दोनों की सिंग एबिलिटी बड़ी बेकार थी और वो बस एक्सक्यूज़ बना रही थी। और इसके बाद मैम मूड को फ्रेश करने के लिए वो काना के गाने बेल पर एक्सरसाइज को गाने का डिसाइड करते हैं। तो एक चाइल्डिश गाना था जो बेसिकली बच्चों की राइम के लिए था और एक गाने बचपन में गाया था जो कि बहुत ज़्यादा फेमस हुआ था कि और एक चार्ट पे भी किया था। बट तब ये देखते कि उसने और भी गाने रिलीज़ किए थे और उन्हें सुन के ये क्लियर हो जाता है कि काना की आवाज़ बहुत ही ज़्यादा अच्छी थी। और रूबी और मैमचो भी समझ जाते हैं कि काना की सिंगिंग एबिलिटी एक अलग लेवल पे थी। और वहीं पे हम काना को देखते कराओके में जिसका स्कोर बहुत ज़्यादा हाई था और वहीं पे एपिसोड एंड हो जाता है। तो आज का काफ़ी सही था, बट इसमें काना एक्वा पे नाराज़ थी, तो दोनों कब तक सॉर्ट आउट हो गए ये बाद में पता चलेगा। और साथ में आपको पता चलता है कि उसी लाला थिएटर में कुछ क्लू मिल सकते हैं जहाँ पे अकाने काम कर रही थी, तो अब उसे यूज़ कर सकता है। और साथ में कुबरा की वजह से जो नया बी कोमाची था वो जापान आइडल फेस्टिवल में जा सकता है और वो तीनों इसकी तैयारी शुरू कर देते हैं। बट हम देखते हैं कि जो मैमचो और रूबी है वो अच्छे नहीं गा सकते हैं, लेकिन वहीं पे जो काना है उसकी जो सिंगिंग एबिलिटी है वो एक अलग लेवल पे है। तो इससे एक चीज़ ऑब्वियस हो जाती है कि वही सेंटर बनेगी। तो देखते नेक्स्ट में क्या होता है। तो आपसे हम उससे मिलते हैं, तब के लिए बाय सनरा।
फील करूँ खुद को, उड़ने लगा मैं आसमान में।